This is an IndiPodcaster production.
Abdul Rahman न्यायाधीश से पूछो कि जाट किसे कहते हैं। अभी अब्दुल रहमान न्यायाधीश से पूछने ही वाला था कि न्यायाधीश बोला, जाट अनपढ़ को कहते हैं। अरे अब्दुल रहमान, तब तुम जाट नहीं हो। तुम सिंधी, फारसी, उर्दू, संस्कृत और हिंदी जानते हो। तुम पांच भाषाएं जानते हो। न्यायाधीश से पूछो कि वे कितनी भाषाएं जानते हैं।
आप सुन रहे हैं कहानी जानी अनजानी पियूष अग्रवाल के साथ। चलिए आज की कहानी का सफर शुरू करते हैं।
पियूष अग्रवाल, कहानी जानी अनजानी में कहानी शुरू करो। अरे कहानी शुरू करो। पियूष अग्रवाल सब कहानी का इंतजार करते हैं। इंतजार करते करते थक गए तो भाग जाएंगे। पियूष अग्रवाल, अब्दुल रहमान की कहानी सुनाओ यार। अरे भाई अब्दुल रहमान से मिलाओ यार। <laughs> आप सब सोच रहे होंगे कि पीयूष को आज हुआ क्या है, तो आप सोचिए कि कैसा हो जब आप खुद से ही बातें करने लगे। सुनते हैं आज की कहानी भाई अब्दुल रहमान। ये एक सिंधी कहानी है जिसे लिखा है Amarlal Hingorani जी ने और हिंदी में अनुवाद किया है मोतीलाल जोटवाणी जी ने। भारतीय शिखर कथा कोश कहानी संग्रह में ये कहानी शामिल है, जिसके संपादक थे कमलेश्वर जी। कहानी जानी अनजानी पर आप ऐसे ही कई अनुवादित कहानियों का लुत्फ उठा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी का सफर। भाई अब्दुल रहमान, Amarlal Hingorani. अनुवाद मोतीलाल जोतवाणी। कुछ लोग उसे पागल कहते थे और कुछ उसे दरवेश समझते थे। शायद वह पागल भी था और दरवेश भी। शरीर का छरहरा, गेहुआ रंग का, साधारण कद किंचित लंबा, शरीर पर केवल गुदड़ी ओढ़ता था, पूर्ण नग्न भी न था। वह सदा अपने विचारों में खोया रहता था। कभी मंदिर में तो कभी मस्जिद में जाता था। उन दिनों प्रायः शाम को शहर में नदी किनारे मंदिर पर लोग संत कवि सामी के पद पढ़ते थे। उन्हें वह बड़े चाव से सुनता था। कभी कभी यूं धुनधुना कर कहता, अरे भाई अब्दुल रहमान, समझते हो या नहीं, न जाने कब तुम्हारी आंख खुलेगी।
एक बार रास्ते पर जाते हुए उसके पांव में पत्थर की चोट लगी। वह खुद को कहने लगा,
अरे भाई अब्दुल रहमान, तुम्हारा सिर फिर गया है, तुम्हारी आंखें आसमान में लगी है, यदि आंखें खोलकर चलते तो तुम्हें पत्थर ना लगता।
वह वहीं विचार मग्न बैठ गया। फिर बोला,
हाँ भाई अब्दुल रहमान, देखो तुम कैसे स्वार्थी हो। भाई अब्दुल रहमान, रास्ते पर पत्थर छोड़कर तुम यूं चलते बने, कल किसी और पथिक को लग जाए तो।
फिर एक क्षण रुक कर और विचार कर बोला,
भाई अब्दुल रहमान, यदि भलो मानस हो तो पत्थर उठाकर फेंक दो।
और उसने पत्थर उठाकर दूर फेंक दिया। यह उसकी आदत थी कि वह सदा अपने साथ वार्तालाप करता था और अपने को संबोधन कर कहता था,
भाई अब्दुल रहमान।
शायद खुद में पैंट कर खुद को देखकर रहस्य भरी बातें करता था। यदि कोई उससे खाना खाने के लिए पूछता तो पहले वह अपने से पूछता,
भाई अब्दुल रहमान तुमसे पूछता है खाना खाओगे?
फिर अपने से कहता,
<laughs> खुर्दन बराए जिस्तान अस्त, न जिस्तान अस्त बराए खुर्दन।
अर्थात खाते इसलिए हैं कि जी सके, जीवन इसलिए नहीं कि पेट ही भरते रहे। इस प्रकार विचार विमर्श कर उत्तर देता था। वह फारसी का कवि था, संभवतः पूरा हाफिज उसे कंठस्थ था। शाह लतीफ और सामी जैसे सिंधी कवियों के काव्य में भी निष्णात था। सिंधी कवि सचल का तो वह अनुयायी था। वह उर्दू भी जानता था। कभी कभी पंजाब से उर्दू में जो पत्र आते थे, लोग अब्दुल रहमान को ढूंढकर उससे पढ़वाते थे। वह शांत स्वभाव का था, उसे और कोई लालच न था। थोड़ी सी रोटी खाकर निर्वाह करता था। सर्दी हो या गर्मी, गुदड़ी सदा उसके कंधे पर होती थी। रात को वो गुदड़ी टान कर सोता था। चाहे कैसा भी गर्मी का मौसम हो, गर्मी के मारे भले ही घुटन हो रही हो, गुदड़ी ओढ़ कर ही सोता था। संभवतः प्रियतम के साथ लोक से लुक छिपाकर प्रेम वार्तालाप करता था। एक बार एक निर्धन व्यक्ति किसी अपराध में पकड़ा गया। उस पर अभियोग था कि उसके यहां से चोरी की घड़ी बरामद हुई है। पुलिस ने उसकी तलाशी ली थी। सभासदों के सम्मुख उसके यहां से घड़ी मिली थी। घड़ी सोने की थी और एक मुसलमान सेठ की थी। एक महीना पहले नालिश हुई थी। प्रतिवादी के विरुद्ध प्रमाण सशक्त था, उसका बचकर निकलना मुश्किल था। उधर सेठ की भी बड़ी पहुंच थी। प्रतिवादी ने अपने को निर्दोष कहा। वह बोला,
वह सेठ के घर के नीचे से गुजरा। सेठ को संदेह हुआ कि वह उसके घर की एक औरत को इशारा करता है, इसलिए उसे घर पकड़कर पीटा गया। यदि अब्दुल रहमान बीच में न पड़ता तो मार मार के वे उसे प्राणहीन ही कर देते।
अब्दुल रहमान के बीच में पड़ने से सेठ छोड़ने वाला था क्या? सेठ बोला,
हमारे हरम खानों की ओर बुरी नजर से देखता है, हम इज्जत वाले लोग हैं।
अब्दुल रहमान ने बड़ी कोशिश की, परंतु सेठ न माना। तब अब्दुल रहमान खुद से कहने लगा,
अरे भाई अब्दुल रहमान, यह सेठ बाज ना आएगा, उसे इज्जत का ख्याल है। उसकी पैंतीस साल की बहन अविवाहिता बैठी है, लेकिन यह उसकी शादी नहीं करेगा कि कहीं वह पैतृक संपत्ति का हिस्सा ना मांग ले। फिर अगर उसका पति नहीं है तो अवश्य।
इतना कहकर वह चुप हो गया। फिर खुद से कहने लगा,
अब भाई अब्दुल रहमान, तुम किसी का पर्दा ना उघाड़ो, फिर से सेठ को हाथ जोड़कर समझाओ, फिर भी ना समझे तो सच बोल देना।
अब्दुल रहमान अपने से भुन भुन नहीं बल्कि साफ बोलता था, सब सुनते थे। लोगों ने संकेत समझ लिया और सेठ ने भी सुना। इस तरह उस गरीब की पिटाई से जान जाते जाते बच गई। अब्दुल रहमान ने सेठ का पर्दाफाश करना नहीं चाहा था, लेकिन फिर भी वह बात लोगों के मुंह लग गई और सेठ की सच्ची अथवा झूठी चर्चा हुई। प्रतिवादी अपने बचाव में यही कहता था कि वह निर्दोष है। उसने आसपास के अन्य लोगों भी गवाही के लिए बुलाए थे। उसने तीन पड़ोसी गवाह दिए थे और चौथा था अब्दुल रहमान। वे गवाह चार पांच सुनवाइयों में आए थे, पर मुकदमा नहीं चला। प्रतिवादी ने दो गवाही पर से हाथ खींच लिया, क्योंकि सेठ ने उन्हें पैसे देकर अपनी तरफ कर लिया था। एक गवाह एक सुनवाई पर न आया तो न्यायाधीश ने उसके खिलाफ वारंट निकाले। उसे सेठ के तरफदारों ने सलाह दी कि अगर वह पिछली सुनवाई के अवसर पर न्यायालय में न आने का कारण यह दे कि उसे उस मामले में कुछ मालूम नहीं है तो न्यायाधीश क्षमा कर देंगे। इस तरह तीसरा बेचारा भी अपनी जान छुड़ा गया। शेष रहा अब्दुल रहमान। प्रतिवादी का वकील बोला,
अब्दुल रहमान जैसे व्यवहारिक आदमी पर कैसे बचाव ठहरेगा?
लेकिन प्रतिवादी का अब्दुल रहमान में विश्वास था कि वह ईश्वर से डरने वाला दयावान आदमी है और किसी का डर नहीं मानेगा। अब्दुल रहमान को न्यायालय से बुलावा आया।
अरे भाई अब्दुल रहमान, न्यायालय में तुम्हें बुला भेजा है, न्यायालय में उचित आदर के साथ जाना चाहिए।
सो वह एक जूती का प्रबंध कराया। हर एक गवाही पर वह जूती गुदड़ी से लपेट कर ले जाता था। आखिर अब उसे न्यायालय में अंदर जाने की आवाज दी गई तो अब्दुल रहमान ने औपचारिकता से जूती पहनी, गुदड़ी दूता लपेट कर गले में डाली। अभी अंदर गया ही था कि चपरासी ने उसे झिड़क कर कहा,
ए, जूती बाहर उतारो।
अब्दुल रहमान खुद से बोलने लगा,
अरे भाई अब्दुल रहमान, कोर्ट पर चपरासी तुम्हें जूती बाहर उतारने के लिए कहता है, उससे कहो कोर्ट के लिए ही तो मांग कर ले आया हूं।
उसने फिर प्रकट में चपरासी से कहा कि वह कोर्ट के लिए ही जूती ले आया है। ऐसा कहकर उसने भीतर प्रवेश किया। न्यायाधीश ने उसे हंसकर देखा। अभी वह कटघरे में खड़ा था कि न्यायाधीश ने उससे कड़क कर पूछा, कंधे पर गुदड़ी रखकर क्यों आए हो? अब्दुल रहमान स्वागत भाव से कहा,
अरे भाई अब्दुल रहमान, न्यायाधीश जी पूछते हैं कि गले में गुदड़ी क्यों लपेट रखी है? कोर्ट में आए हो, समझकर पूरा जवाब दो। उन्हें कहो, साहब, हिंदू जब कोर्ट में आते हैं तो चादर, दुपट्टा या अंगरखा गले में डालकर बयां देते हैं। मैंने भी कोर्ट का मान रखने के लिए गुदड़ी गले में डाल रखी है।
फिर प्रकट में न्यायाधीश से कहा,
<laughs> साहब, हिंदू जब कोर्ट में आते हैं तो चादर, दुपट्टा या अंग रखा गले में डालकर बयां देते हैं। मैंने भी इसलिए कोर्ट का सम्मान करने के लिए गुदड़ी गले में डाल रखी है।
जवाब बिल्कुल बेजोड़ था। शरिश्तादार ने कहा, कहिए कि खुदा को हाजिर नाजिर बनाकर सच कहूँगा और सच के अलावा और कुछ न कहूँगा। अब्दुल रहमान अपने से बोले,
अरे भाई अब्दुल रहमान, सरिश्तादार तुम्हें कहते हैं कि खुदा का हाजिर नाजिर जानकर सच कहूँगा, सच के अलावा और कुछ भी ना कहूँगा। सरिश्तादार बिल्कुल सच कहते हैं।
फिर सरिश्तेदार से,
खुदा की हाजिर नाजिर जानकर सच कहूँगा और सच के अलावा और कुछ ना कहूँगा।
सरिश्तादार, नाम?
अरे भाई अब्दुल रहमान, सरिश्तेदार साहब नाम पूछते हैं, उनसे कहो अब्दुल रहमान। अब्दुल रहमान।
कोर्ट में प्राय ठहाके से लग रहे थे। न्यायाधीश पहले तो मुस्कुरा रहे थे, लेकिन फिर किंचित अप्रसन्न होने लगे। वकीलों में से एक ने खड़े होकर न्यायाधीश को अंग्रेज़ी में समझाया कि यह उसकी आदत है। सरिश्तेदार ने उससे पूछा, धर्म?
अरे भाई अब्दुल रहमान, सरिश्तेदार साहब धर्म पूछता है। भाई अब्दुल रहमान, याद करना कि तुमने कसम उठाई है, बड़ा ही अरुचिकर प्रश्न है। यदि मैं मुसलमान कहता हूँ तो हिंदू अप्रसन्न होंगे, और मैं हिंदू कहता हूँ तो मुसलमान नाराज़ होंगे। सच कह दो। अरे अब्दुल रहमान, छोटी सी बात पर परेशान हो गए हो। सरिश्तेदार को सचल की उक्ति कह दो, मैं हिंदू नहीं हूँ, मुसलमान नहीं हूँ, जो हूँ सो ही हूँ।
सरिश्तादार न्यायाधीश की ओर ताकने लगे। न्यायाधीश,
अरे लिख दो मुसलमान।
सरिश्तादार, उम्र?
अरे भाई अब्दुल रहमान, सरिश्तेदार साहब उम्र पूछते हैं। हम कहें कि मुसलमान नहीं है तो न्यायाधीश लिखवाते हैं मुसलमान। सरिश्तेदार को कहो कि यह भी न्यायाधीश से ही पूछे।
अब्दुल रहमान ने इतना ही कहा था कि न्यायाधीश को क्रोध आ गया और उन्होंने अब्दुल रहमान से कहा,
अरे जाट, अच्छी तरह जवाब दो, कोर्ट में आए हो।
अब्दुल रहमान मुस्कुराता रहा और स्वगत बोला,
अरे भाई अब्दुल रहमान, न्यायाधीश कहते हैं जाट, अच्छी तरह बयां दो।
अब्दुल रहमान न्यायाधीश से पूछो कि जाट किसे कहते हैं? अभी अब्दुल रहमान न्यायाधीश से पूछने ही वाला था कि न्यायाधीश बोला, जाट अनपढ़ को कहते हैं। अरे अब्दुल रहमान, तब तुम जाट नहीं हो। तुम सिंधी, फारसी, उर्दू, संस्कृत और हिंदी जानते हो। तुम पाँच भाषाएँ जानते हो। न्यायाधीश से पूछो कि वे कितनी भाषाएँ जानते हैं। साहब, न्यायाधीश ने उसकी बात को बीच में काटकर कहा, जाट वह जो अंग्रेज़ी ना जाने। भाई अब्दुल रहमान, न्यायाधीश जी कहते हैं कि जाट वह जो अंग्रेज़ी ना जाने। <laughs> तोपण मल का पुत्र, उनके पिता कांजी हौद के मुंशी, उनसे पूछो कि उनके बाप दादा जो अंग्रेज़ी ना जानते थे, वे भी जाट थे, अर्थात वह हुए जाट के। न्यायाधीश जी आग बबूला हो उठे। उन्होंने कागज़ लिया, कलम उठाया और अब्दुल रहमान से कहा, तुम पर क्यों ना वैधानिक कार्रवाई की जाए कि तुमने न्यायालय की मानहानि की है। अब ज़्यादा न बोलो, जो लिख कर देना हो लिख कर दो। अब्दुल रहमान ने कागज़ और कलम उठाकर इस प्रकार लिखा, श्रीमान न्यायाधीश जी, भाई अब्दुल रहमान ने न्यायालय की मानहानि नहीं की है, आपने स्वयं की है। आज दिन में आपने कितने गवाहों को गालियाँ दी हैं, पर वे गालियाँ भाई अब्दुल रहमान की गुदड़ी के पल्लू को भी नहीं लगी। आप जनता के शासक नहीं, नौकर हैं। हम गवाह कोर्ट में अपनी मर्ज़ी से नहीं आए हैं, आपने बुलाया है। क्या आय का यह आदर है? आपके न्यायालय में कौन गवाही देगा यदि गवाहों को गालियों की बौछार पड़ेगी? आप कारण बताएँ कि आपको क्यों न बर्खास्त किया जाए, क्योंकि आपने न्यायालय में गवाहों को गालियाँ दी हैं। आपने सम्राट के ताज की मानहानि की है। जैसे कि आपने अब्दुल रहमान से शपथ ग्रहण कराई, उसने खुदा को हाजिर नाजिर जानकर सच कहा है और सच के अलावा कुछ नहीं कहा है। तो कैसा लगा आपको आज का एपिसोड? हमें ईमेल करके बताएँ hello at the rate Piyush Agarwal dot com पर। आप जहाँ कहीं भी हमें सुन रहे हैं, सब्सक्राइब बटन पर क्लिक ज़रूर करें ताकि आप हमारी कोई भी कहानी मिस न कर जाएँ। साथ ही एप्पल पॉडकास्ट और स्पॉटिफाई पर हमें रिव्यू और रेटिंग देना न भूलें। मिलते हैं अगले शुक्रवार एक और कहानी के साथ। कहानी जानी अनजानी पॉडकास्ट में अपना योगदान देने के लिए जाएँ पीयूष अग्रवाल डॉट कॉम पर और सपोर्ट द शो लिंक पर क्लिक करें। यह पॉडकास्ट आपके ही योगदान का नतीजा है। आज के एपिसोड की प्रोड्यूसर हैं Devanshi Batra और एडिटर हैं दीपक हरिहरन।
आप सुन रहे थे Kahani Jaani Anjaani पियूष अग्रवाल के साथ, जो कि IndiPodcaster की एक पेशकश है। तो हम आपसे मिलते रहेंगे हर शुक्रवार। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए और मुस्कुराते रहिए।